Hi friends, question number seven देखते हैं, ठीक है। A B and C working together can finish a piece of work in eight hours. A alone can do it in twenty hours and B alone can do it in twenty four hours. In how many hours will C alone do the same work? देखो क्वेश्चन समझो, मान लेते हैं एक हमारा एज्यूम कर लेते हैं हमारा एक पीस ऑफ वर्क है, पीस ऑफ वर्क है, ठीक है। एज्यूम कर लेते हैं कि हमारा एक पीस ऑफ वर्क है। जब इस काम को ए बी और सी तीनों मिलके एक साथ करते हैं तो उन्हें लगता है, जब ए बी और सी जब तीनों मिलके एक साथ करते हैं तो उन्हें इस काम को कंप्लीट करने में एट आवर्स लग जाते हैं, ठीक है। वहीं जो है जब इस काम को ए को मिलता है, ए को मिलता है, केवल ए ही इस काम को कंप्लीट करता है, कंप्लीट करने को दिया जाता है, तो ए जो है इस काम को ट्वेंटी आवर्स में कंप्लीट कर देता है। जब इसी काम को बी को दिया जाता है तो वह इसी काम को ट्वेंटी फोर आवर्स में कंप्लीट कर देता है, ठीक है। तो कह रहा है कि अगर इसी सेम काम को अगर सी को दिया जाए, अगर सेम काम को सी को दिया जाए तो वह कितने घंटे में कंप्लीट कर देंगे। तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि अगर हम इस काम को सी को देते हैं करने के लिए तो वह एक्स आवर्स में कंप्लीट कर लेंगे, एज्यूम कर लिया, ठीक है। तो हमने माना कि लेट, लेट जो है, लेट जो है C can, C can work, C can finish, finish the work in, in कितना एक्स आवर्स, ठीक है। तो देखो जब भी आपका टाइम एंड वर्क क्वेश्चन होता है तो इसमें दिया होता है कि अगर मान लेते हैं कि ए जो है किसी काम को वह एन आवर्स में या एन डेज में कंप्लीट कर लेता है तो आपका प्राइमरी फोकस होता है कि वह उस काम को वह जो है एक घंटे में उस काम के कितने पार्ट को कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। तो वह एक घंटे में, एक घंटे में वह उस काम के कितने पार्ट को कंप्लीट कर लेगा, उस काम के कितने भाग को एक दिन में कंप्लीट कर लेगा, ताकि वह उस काम को एन आवर्स में कंप्लीट कर लेगा। इसका मतलब है, तो इसका क्या करें, रेसिप्रोकेट कर देंगे, तो means one by N part. देखो अगर आपको दिया हो कि यदि कोई किसी काम को एक घंटे में one by N part complete करता है तो वह उस काम को कितने घंटे में कंप्लीट कर लेगा, तो इसका रेसिप्रोकेट कर दीजिएगा तो आपका निकल जाएगा कितना, एन आवर्स। अगर आपको दिया हो कोई एन आवर्स में किसी काम को कंप्लीट कर लेता है तो वह एक घंटे में उस काम के कितने पार्ट को कंप्लीट कर लेगा, तो इसका रेसिप्रोकेट कर दीजिएगा, ठीक है। तो देखो सेम जो है अब ए बी सी जो है तीनों मिलके किसी काम को एट आवर्स में कंप्लीट कर लेते हैं, तो अगर वह यह पीस ऑफ वर्क को एट आवर्स में कंप्लीट कर लेते हैं तो वह एक, एक आवर्स में, वन घंटा में, एक घंटे में उस काम के कितने पार्ट को वह कंप्लीट कर लेंगे, ताकि जो है वह एट आवर्स में उस काम को कंप्लीट कर लेंगे। इसका मतलब उसका क्या कर देंगे, रेसिप्रोकेट कर देंगे। देखो तो work done, work done by A B and C, C working together, working together, ठीक है, work done by A B and C working together in one days, one day. तो क्या करोगे, तो अगर ए बी सी तीनों मिलके वह आठ घंटे में उस काम को कंप्लीट कर लेते हैं, इसका मतलब जो है एक घंटे में वह उस काम के वन बाई एट पार्ट को कंप्लीट कर लेंगे। क्यों? क्योंकि हमको रेसिप्रोकेट कर देना है, ठीक है। तो देखो अब क्या किया, ये तीनों मिलके वह एक, एक घंटे में, सॉरी यहाँ पर वन आवर होगा जी, वन आवर, अगर वह एक घंटे में, अगर वह एक घंटे में उस काम के वन बाई एट पार्ट को कंप्लीट कर लेते हैं तो वह एट आवर्स में उस काम को फिनिश कर देंगे। कौन? ए बी सी दोनों, तीनों मिलके। अब कह रहा है कि अगर ए जो है, ए जो है उस काम को बीस घंटे में कंप्लीट कर, अगर केवल वह ए को ही काम दिया गया है तो ए जो है उस काम को ट्वेंटी आवर्स में कंप्लीट कर लेता है। तो ए जो है अगर वह ट्वेंटी आवर्स में उस काम को कंप्लीट कर लेता है तो एक घंटे में उस काम के कितने पार्ट को वह कंप्लीट कर लेगा। तो देखो work done by A in one hours, one hour, ठीक है, तो कितना होगा, तो ए, ए जो है कितने घंटे में उस काम को कंप्लीट कर ला है, ट्वेंटी फोर आवर्स में, सॉरी ट्वेंटी आवर्स में। इसका मतलब उसका रेसिप्रोकेट कर देंगे तो वह वन बाई ट्वेंटी पार्ट जो है एक घंटे में कंप्लीट कर लेगा। अब निकालते हैं work done by B in one hour, और बी जो है एक घंटे में उस काम के कितने पार्ट को कंप्लीट कर लेगा, तो बी बताओ उस काम को कंप्लीट करने में कितना टाइम लगा रहा है, वह लगा रहा है ट्वेंटी फोर आवर। इसका मतलब वह एक घंटे में उस काम का one by twenty four part जो है कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। उसके बाद देखो work done by C, work done जो है by C in one hour, देखो आप भी जानते हो सी जो है उस काम को कंप्लीट करने के लिए एक्स आवर लगा रहा है, तो उस काम को अगर सी जो है एक्स आवर देखो सी जो है उस काम को कंप्लीट करने के लिए एक्स आवर लगा रहा है, तो एक घंटे में उस काम के कितने पार्ट कंप्लीट कर लेगा, इसका मतलब रेसिप्रोकेट कर देंगे, रेसिप्रोकेट मतलब उल्टा कर देंगे, वन बाई एक्स पार्ट उस काम के कंप्लीट कर लेगा। यहाँ देखो अब according to question, according to question, question के अनुसार कह रहा है, देखो ए, देखो ए, ए है, बी है और सी, ये तीनों मिलके क्या कर रहा है, एक घंटा में जितना काम कर रहे हैं ये तीनों मिलके एक साथ मिल काम कर रहे हैं। अगर हम ए के द्वारा, ए के द्वारा एक घंटे में काम को ऐड कर ले, बी के द्वारा एक घंटे में काम के द्वारा ऐड कर ले और सी के द्वारा एक घंटे में काम को ऐड कर ले, तो क्या हमारा दोनों साइड इक्वल हो जाएगा। तो देखो ए बी सी ये तीनों मिलके जो है एक घंटे में कितने काम कर रहे हैं, वन बाई एट पार्ट को वर्क को कंप्लीट कर रहे हैं। केवल अगर ए को दिया जाए कितना कर रहे हैं एक घंटे में, तो वह वन बाई ट्वेंटी, बी जो कितना कर रहा है वह one by twenty four, C कितना वन बाई एक्स, ठीक है। तो देखो अब हमको क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकाल देना है। तो देखो इधर आपका वन बाई एट, उसके बाद इधर प्लस है, इधर आएगा तो माइनस होगा वन बाई ट्वेंटी, इधर ट्वेंटी फोर है, वन बाई ट्वेंटी फोर इधर लाएगा तो माइनस हो जाएगा, equal to one by x, ठीक है। तो देखो आप देख रहे हो कि यहाँ पे one by eight, one by twenty, one by twenty four में कुछ ना कुछ कॉमन टर्म है। क्या कॉमन टर्म है, उसमें फोर, हम क्या कर रहे हैं कि फोर कॉमन कर ले, क्यों, क्योंकि एलसीएम निकालने में ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ कितना हो गया वन बाई टू, यहाँ कितना हो गया आपका वन बाई फाइव हो गया, यहाँ कितना हो गया वन बाई सिक्स हो गया, ठीक है, equal to one by x हो गया। तो देखो वन बाई फोर और टू फाइव सिक्स का अगर एलसीएम निकालोगे तो इसका एलसीएम आएगा थर्टी आएगा, ठीक है, ठीक है। तो देखो टू से थर्टी को डिवाइड कर कितना बार में, टेन बार में टेन, टेन से वन से मल्टीप्लाई करो टेन, उसके फाइव से थर्टी डिवाइड करो सिक्स, सिक्स से वन से मल्टीप्लाई करो सिक्स, देन सिक्स से थर्टी डिवाइड करोगे तो फाइव बार में, देन फाइव से वन से मल्टीप्लाई फाइव हो गया, that means one by x आ गया। तो देखो वन बाई फोर इंटू देखो टेन और सिक्स फाइव कितना हो गया eleven, minus eleven by thirty equal to one by x हो गया। तो वन बाई फोर इंटू देखो यहाँ पे कितना आ गया, तो आपका सिक्स और फाइव कितना हो गया इलेवन हो गया, ठीक है।
देखो यहाँ पे जब आप टू से, देखो यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, जब टू जब थर्टी को टू से डिवाइड कर कितना बार में होगा आपका फिफ्टीन बार में, इसका मतलब यहाँ पे फिफ्टीन होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फिफ्टीन हो गया, फिफ्टीन हो गया, तो देखो फिफ्टीन में से इलेवन गया कितना हो गया आपका फोर हो गया, फिफ्टीन में से इलेवन गया four by thirty equal to one by x. तो देखो फोर से फोर कैंसिल हो गया, मीन्स वन बाई थर्टी आ गया। मीन्स जो है सी जो है एक घंटे में कितने काम करेगा, वन बाई थर्टी करेगा। तो इसके, इसका रेसिप्रोकेट करोगे, एक्स क्या हो गया, तो x equal to thirty. X हमने क्या माना था कि सी के द्वारा कितना टाइम लग रहा है कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। तो देखो सी जो है जब वह काम को सी को दिया जाएगा तो वह थर्टी आवर्स में उस काम को कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। तो time, time taken to complete, time taken to finish, finish the same, same work by C alone in thirty hours, okay. तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है। Okay, thank you friends.